दोस्तों, अगर आपका शरीर में किसी भी जगह में cancer हो चुका है और आपको खुद से पता नहीं है, और वैसे भी अगर आपको cancer हो भी चुका है, उसके बाद अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका शरीर में cancer का इन्फेक्शन कितना ज़्यादा जगह में इफेक्टेड हो गया है, कौन सा कौन सा जगह में फैल गया है, cancer का कौन सा स्टेज चल रहा है, कौन सा कौन सा ऑर्गन इन्फेक्टेड हो गया है, और वैसे भी cancer का इन्फेक्शन कितना तेज़ी से बढ़ रहा है, उसके बाद ट्रीटमेंट कितना जल्दी का ज़रूरत है, अगर आप इतना सारा कुछ जानना चाहते हैं तो आप सभी को एक test करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और उस test का नेम है Pet Ct Scan. दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊंगा Pet Ct Scan क्या होता है, Pet Ct Scan को कब किया जाता है, Pet Ct Scan को कैसे किया जाता है और Pet Ct Scan करने का प्राइजेस कितने का आता है। सारा जानकारी आप लोगों को इस एक ही वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा, इसलिए आज के इस वीडियो को आप सभी को कॉम्प्लीटली वॉच करना है। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, आप सभी के पास एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, बेल आइकन को ऑल प्रेस कर देना और इस वीडियो को साथ में लाइक भी कर देना। सो हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। मेरा नेम है अंजन महांती और आप सभी देख रहे हैं medical solver YouTube channel. तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस टॉपिक को। सो, दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे Pet Ct Scan test क्या होता है। देखिए, Pet Ct Scan का जो फुल फॉर्म आता है positron emission tomography, एक टाइप का ct scan है, scan टाइप का है आपका, जहाँ पर पूरा बॉडी, होल बॉडी को scan किया जाता है और scan करने के बाद आप लोगों को पता चल जाता है कि आपका शरीर में cancer वगैरह हुआ या नहीं, या तो फिर cancer कितना ज़्यादा जगह में फैल गया है। और ये जो test है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट test है। अगर आपको पता करना है कि आपका शरीर में cancer वगैरह हुआ है या नहीं तो आपको ये test करा लेना चाहिए, समझ गए। सो दोस्तों, अब हम बात करेंगे Pet Ct Scan test को कब किया जाता है। देखिए दोस्तों, मान के चलिए अगर आपका शरीर में cancer का कोई भी सिम्टम दिख रहा है जो कि आपको खुद से पता चल रहा है, या तो फिर डॉक्टर डॉक्टर को आपने दिखा है, डॉक्टर देख रहा है कि आपका शरीर में कोई भी cancer का सिम्टम दिख रहा है, या तो फिर अगर आपका शरीर में कहीं भी जगह में ट्यूमर वगैरह हो गया है, उसके बाद cancer हुआ है, और उसके बाद cancer जैसे कि हर आपका जो बॉडी होता है उस बॉडी में किसी भी जगह में cancer हो सकता है, जैसे कि आपका ब्रेन cancer हो सकता है, गले में cancer हो सकता है, उसके बाद आपका चेस्ट में कहीं भी जगह में जैसे कि लंग cancer हो सकता है, स्टोमक cancer हो सकता है, लीवर cancer हो सकता है, प्रोस्टेट cancer हो सकता है, स्क्रोटम cancer हो सकता है, और भी बहुत सारा cancer होता है। अगर आपको खुद से पता करना है कि ये इतना सारा cancer वगैरह अगर आपका शरीर में कोई भी जगह में cancer हुआ है या नहीं, इसको पता करने के लिए तभी आप लोगों को ct scan test जो होता है यानी कि Pet Ct Scan आपको करना ज़रूरत है। और जहाँ पर डॉक्टर आपको रिकमेंड करता है ये test कराने के लिए, और आप खुद से भी ये जांच करा सकते हैं, समझ गए। सो दोस्तों, अब हम बताएंगे Pet Ct Scan test को कैसे किया जाता है। देखिए दोस्तों, Pet Ct Scan करने के लिए आपका बॉडी नीट एंड क्लीन होना चाहिए, कहीं भी जगह में लोहे का पार्ट नहीं होना चाहिए। जैसे कि आपका लोहे का दांत लगा गया है, उसके बाद आपका शरीर में कहीं भी जगह में लोहे का प्लेट लगा गया है, तो वहाँ पर आपका शरीर में आपको वहाँ पर आपका Pet Ct Scan नहीं होगा। समझ गए? आपका बॉडी पूरा का पूरा नीट एंड क्लीन होना चाहिए और उसके बाद डॉक्टर आपको रिकमेंड करता है Pet Ct Scan करने के लिए, जहाँ पर आपको स्कैन करना चाहिए, जहाँ पर आपका पूरा बॉडी को, होल बॉडी को मशीन के अंदर एंटर किया जाता है। उसके बाद आपका पूरा शरीर को स्कैन किया जाता है और स्कैन करने के बाद ये देखा जाता है कि आपका शरीर में इन्फेक्शन वगैरह हो गया या नहीं, cancer वगैरह हो गया नहीं, उसको पता किया जाता है। समझ गए? सो दोस्तों अब हम बताएंगे Pet Ct Scan test करने का प्राइजेस कितने का आता है। देखिए दोस्तों, Pet Ct Scan करने का जो प्राइजेस आता है, अगर आप नज़दीकी किसी भी लैब में करते हैं, आपका लोकली किसी भी लैब में करते हैं, वैसे भी Pet Ct Scan का जो प्राइजेस आता है हर जगह में अलग अलग सा प्राइस होता है, तो भी आप लोकली जब करेंगे तो बारह हज़ार के आसपास खर्चा हो जाता है। अगर आप बाहर में किसी भी लैब में कराते हैं, बाहर में किसी भी बड़ा बड़ा लैब होता है, किसी भी जगह में कराते हैं, तो वहाँ पर पच्चीस हज़ार के आसपास आपका खर्चा हो जाता है। समझ गए? सो दोस्तों यहाँ पर उम्मीद है कि आप लोगों को कॉम्प्लीटली जानकारी मैंने दे दी है और आप लोग सब कुछ समझ भी गए हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपको Pet Ct Scan को लेकर थोड़ा सा भी कहीं भी जगह में कोई भी कन्फ्यूजन होता है, कोई भी क्वेश्चन होता है, तो आप हमारा इसी वीडियो का कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और वैसे भी दोस्तों अगर आप मेरे साथ चैट के द्वारा बात करना चाहते हैं, कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, तो आप हमारा इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.